हेलो दोस्तों, welcome back to the new video. तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे हाथ में HDFC के दो Credit Card है दोस्तों। सबसे पहला जो Credit Card है दोस्तों ये है HDFC का money back plus credit card दोस्तों, एंड दूसरा है Tata Neu plus credit card दोस्तों। तो ये मेरा सबसे पहला Credit Card है एंड उसके बाद मैंने ये वाला कार्ड जो है अप्लाई किया था एंड ये मुझे कार्ड मिल चुका है। तो दोस्तों आपको पता है कि जब भी आपके पास कोई भी Credit Card है, चाहे वो HDFC का है या फिर वो एक्सिस बैंक का है, SBI का है, किसी भी बैंक का Credit Card है एंड उसको आप यूज़ करते हो तो उसकी एक स्टेटमेंट जनरेट होती है दोस्तों। एंड उसके ऊपर मैंने एक डेडिकेट वीडियो भी बनाई है कि आप अपनी किसी भी Credit Card की जो पेमेंट है दोस्तों HDFC के ऐप से अगर आप उसको पे करते हो एंड आपके पास अगर मिलेनिया डेबिट कार्ड है दोस्तों, तब आपको जो है मंथ में चार सौ रुपये का जो है रियल Cashback मिल जाता है आपके सेविंग अकाउंट के अंदर, जिस भी आप डेबिट कार्ड से जो ये पेमेंट करते हैं दोस्तों। तो इसका एक लाइव प्रूफ मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखा दूंगा कि मैंने जब पे किया था एंड उसके 90 डेज़ बाद, ट्रांजैक्शन के 90 डेज़ बाद आपको जो है वो जो रिवर्सल है वो आपको मिलता है। तो अभी मुझे रिसीव हुआ था दोस्तों कुछ दिन पहले एंड मैंने उसको रिडीम भी कर लिया है, मेरे अकाउंट के अंदर वो क्रेडिट भी हो चुका है। तो मैं आप लोगों को लाइव प्रूफ यहाँ पे चेक करके बताऊंगा, तो इसलिए इस वीडियो को प्लीज़ एंड तक देखना। अगर आपके पास भी काफ़ी सारे Credit Card हैं, आप Credit Card का जो पेमेंट है मंथली करते हैं, अच्छी खासी पेमेंट मंथली करते हैं, तो दोस्तों इस डेबिट कार्ड के थ्रू आप चार सौ रुपये का जो है मंथली अर्निंग ईजिली कर सकते हैं, जो कि आपकी एक एडिशनल अर्निंग होगी दोस्तों। बाकी दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखना, पूरी जानकारी मिल जाएगी दोस्तों। ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे, हेल्पफुल लगे, वीडियो को Like जरूर कर देना दोस्तों। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। तो गाइस हम जो है कंप्यूटर की स्क्रीन पे आ चुके हैं दोस्तों। यहाँ पे मैंने जो है अपना नेट बैंकिंग लॉगिन कर लिया HDFC का। तो दोस्तों आप ऐप के थ्रू भी सब कुछ देख सकते हैं, ऐप के थ्रू आप लॉगिन करके वहां से भी जो है बिल पे कर सकते हैं एंड वहां पे रिडेम्पशन भी देख सकते हैं दोस्तों। तो मैं यहाँ पे कंप्यूटर पे पहले आपको करके दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले आपको चेक करना जब आपने पेमेंट कर दी है, अब आपको Cashback रिसीव हुआ या फिर नहीं हुआ। Cashback रिसीव होता है आपको 90 डेज बाद, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना दोस्तों। तो लॉगिन करने के बाद आपको कार्ड वाले सेक्शन के ऊपर क्लिक करना दोस्तों। Then आपको लेफ्ट साइड में नीचे इंक्वायरी का ऑप्शन नजर आ जाएगा, डेबिट कार्ड के नीचे इंक्वायरी, आपको यहाँ पे एक बार क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे लिखा होगा cashback इंक्वायरी एंड रिडिप्शन दोस्तों, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना होगा। तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आपको वो अकाउंट सेलेक्ट करना है, वो डेबिट कार्ड सेलेक्ट करना है जिससे आप जो है Cashback अर्न करने वाले थे। दोस्तों यहाँ पे आप देख पाएंगे अकाउंट नंबर यहाँ पे आ चुका है एंड यहाँ पे प्रोग्राम के अंदर लिखा हुआ है loyalty points Millennia debit card. तो मिलेनिया डेबिट कार्ड के थ्रू जो मैंने 400 रिवॉर्ड पॉइंट्स अर्न करे हैं दोस्तों, वो यहाँ पे शो हो रहे हैं, ठीक है। पॉइंट्स अक्यूर में अभी जीरो है क्योंकि मैंने इनको रिडीम कर लिया है। तो सबसे पहले आपको जो है यहाँ 400 जो रिवॉर्ड पॉइंट है अभी मिनिमम पॉइंट्स नीड्स दिखा रहा है जहां पर, तो ये तो आएगा ही आएगा। साथ में आपके जो अक्यूर्ड वाले पॉइंट्स है वहां पे 400 रिवॉर्ड पॉइंट शो करेंगे। जब आप उसको अक्यूर्ड कर लेते हो तब आपके वहाँ पे जीरो हो गए क्योंकि मैंने 400 अक्यूर्ड कर लिए दोस्तों, इनके रिडीम कर लिए दोस्तों। उसके बाद रिडीम करने के लिए आपको करना क्या होता है, यहाँ पे आपको जो है एक बार इसको चेक मार्क करना है। यहाँ पे आपको वो जितने भी रिवॉर्ड पॉइंट्स आप रिडीम करना चाहते हो वो आपको यहाँ पे एक बार डाल देने होंगे। Then आपको कंफर्म पे क्लिक करना होगा। जैसे आप कंफर्म करेंगे आपको एक मैसेज आएगा कि मैं कंफर्म कर रहा हूँ दोस्तों, ठीक है। एंड दोस्तों ये जो रिवॉर्ड पॉइंट्स है, ये जो आपकी रिक्वेस्ट है आपकी ले ली जाएगी एंड दो दिन के अंदर जो आपका Cashback है चार सौ रुपये आपके सेविंग अकाउंट के अंदर जो है क्रेडिट कर दिया जाएगा दोस्तों। तो चलिए मैं आप लोगों को भी दिखा देता हूँ। अभी मेरे पास बैलेंस नहीं है इसलिए दिखा रहा है, ये मैसेज आ रहा है आपके पास, ठीक है।
तो चलिए अब मैं आपको ये चेक करा देता हूँ कि स्टेटमेंट के अंदर मुझे ये कब रिसीव हुआ दोस्तों। तो सबसे पहले मैं आपको ट्रांजेक्शन दिखा देता हूँ। ट्रांजेक्शन आप यहाँ पे देख सकते हैं 6 अक्टूबर को जो है ये मेरे को डेबिट कार्ड के थ्रू जो Cashback आना था वो मुझे रिसीव हो चुका है। मिलेनिया कार्ड Cashback लिखा हुआ स्पेशली Credit Card के ट्रांजेक्शन के अंदर दोस्तों। उसके बाद यहाँ पे देख पाएंगे कितना है, फोर हंड्रेड रुपीज़ दोस्तों। तो फोर हंड्रेड जो है मेरे अकाउंट के अंदर दोस्तों जो है ये क्रेडिट हो चुके हैं। ये तो आप लोगों ने देखा कि Cashback आता जरूर है दोस्तों। एक रिवॉर्ड पॉइंट्स की वैल्यू दोस्तों आपको पता है कि यहाँ पे एक रुपये आपको मिल जाती है, जो कि एक काफ़ी अच्छी बात हो जाती है एच डी एफ सी के तौर पर। एंड दोस्तों अब आपको फ़ोन की स्क्रीन पर लेके चलता हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ कि जो 400 रिवॉर्ड पॉइंट्स हैं ये मैंने कब ट्रांजेक्शन की थी एंड लगभग शुरू से लेकर अब तक मैंने कितनी ट्रांजेक्शन कर ली दोस्तों। एंड ये जो पैसा जैसे मैंने आपको वीडियो के दौरान बताया दोस्तों 90 डेज बाद आता है, जो आपकी पहली ट्रांजैक्शन होगी। जैसे ही उसको 90 डेज कंप्लीट हो जाएंगे उसके 90 डेज बाद दोस्तों आपका यहाँ पे बैलेंस क्रेडिट हो जाता है दोस्तों। तो मैंने चार पांच ट्रांजैक्शन कर लिया दोस्तों, मैं आपको फोन की स्क्रीन पर दिखा देता हूँ। तो गाइस जब आप अपने फोन में लॉगिन कर लोगे ऐप के साथ तो यहाँ पे आप चेक कर पाएंगे, इस साइड में आप देख सकते हैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग। तो दोस्तों यहाँ पे जहाँ पे ऐड बिलर आप करते हो या फिर बिल सेक्शन वाले पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे ऐड बिलर यानी कि जिसका आप बिल पे करना चाहते हो, जिस भी Credit Card का, साथ में आपको हिस्ट्री का ऑप्शन मिल जाएगा। तो हिस्ट्री वाले ऑप्शन पर अगर आप क्लिक कर दो दोस्तों तो यहाँ पे आप देख पाएंगे अभी तक मैं बात करूँ तो यहाँ पे मेरी चार ट्रांजेक्शन हो चुके हैं दोस्तों। सबसे पहली ट्रांजैक्शन थी बत्तीस हज़ार रुपये की, जो कि थी आरबीएल बैंक वगैरह की, ठीक है। एंड यहाँ पे जो है दोस्तों मैंने 28 जुलाई को पेमेंट ये ट्रांसफर करी थी दोस्तों। तो यहाँ पे आप आइडिया लगा सकते हो दोस्तों, मैंने बत्तीस हज़ार रुपये यहाँ पे ट्रांसफर किया था एंड उसके बाद जो पेमेंट है वो अगली पेमेंट अगले मंथ में हुई दोस्तों, ठीक है, जुलाई के बाद अगस्त में दोस्तों। हर मंथ मैं यहाँ पे Credit Card का बिल पे करता हूँ। तो सबसे पहले अगर 90 डेज़ की बात करें तो 28 जुलाई को दोस्तों मेरी फर्स्ट ट्रांजेक्शन हुई थी। तो 28 जुलाई के हिसाब से मेरे को 6 अक्टूबर को दोस्तों आपने देखा यहाँ पे चार सौ रुपये मुझे रिसीव हुआ था। एंड दोस्तों 6 अक्टूबर को इसलिए रिसीव हुआ था क्योंकि मैंने उससे पहले यानी कि 4 अक्टूबर को दोस्तों जो है मेरे ये अकाउंट में क्रेडिट हुए थे रिडम्पशन वाले सेक्शन के अंदर दोस्तों, तब मैंने उनको रिडीम किया था। दो दिन रिडीम करने में लग जाते हैं, उसके बाद मेरे को 6 तारीख को ये रिसीव हो गए थे। तो मान के चलो 4 अक्टूबर को दोस्तों मेरे ये डेबिट कार्ड सेक्शन में यानी कि जो क्रेडिट सेक्शन होता है वहाँ पे मुझे रिसीव हो चुके थे। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे अगर 28 जुलाई को मेरी फर्स्ट पेमेंट हुई है दोस्तों, तो उस हिसाब से देखा जाए तो यहाँ पे 28 अगस्त, सितंबर एंड अक्टूबर को जाके 90 डेज कंप्लीट होते हैं, यानी कि 28 अक्टूबर के बाद मुझे पेमेंट रिसीव होनी चाहिए थी, बट मैक्सिमम टाइम जो है वो 90 डेज का होता है। इन बिटवीन आपको 2 महीने बाद, 60 दिन बाद भी रिसीव हो जाते हैं। तो अगर आप इसको कैलकुलेट करते हो दोस्तों, 28 अगस्त, 28 सितंबर एंड अभी हुई है दोस्तों यहाँ पे 4 अक्टूबर दोस्तों, ठीक है। तो 28 सितंबर तक तो 2 महीने मेरे हो चुके हैं, तो 2 दिन वो लगा लो, 4 दिन ये दोस्तों, कितने दिन हुए टोटल अगर बात करें तो 60 इन प्लस 6 डेज आप काउंट कर लो, मैक्सिमम 66 डेज मुझे लगे हैं, जिसके अंदर मेरा जो रिडिप्शन है वो मेरे अकाउंट के अंदर क्रेडिट हो गया दोस्तों। बट माना जाता है कि मैक्सिमम आपको 90 दिन का टाइम लगता है। 90 डेज बाद, 90 डेज के अंदर जो भी ट्रांजेक्शन आपकी हुई होगी उसका ही ट्रांजेक्शन, उसका ही आपको जो रिडिप्शन मिलती है वो आपके अकाउंट के अंदर क्रेडिट कर दी जाती है दोस्तों। तो यहाँ पे आप लोगों ने लाइव प्रूफ देख लिया। तो अब दोस्तों आज से आपको जो है कोई भी Credit Card का बिल पे करना है ना ही क्रेड ऐप से करना है, ना ही आपको चेक ऐप से करना है, ठीक है। ये आलतू फालतू की ऐप को आपको यूज़ नहीं करना है, क्योंकि यहाँ पे आपको बहुत ही कम Cashback मिलता है एंड यहाँ पे आपको रियल Cashback मिलता है। तो और बिल्कुल जेन्युइन तरीका है, आपकी पेमेंट भी कहीं नहीं जाएगी, आपका पेमेंट प्रॉपरली आपके Credit Card के अंदर जो है रिफ्लेक्ट होगा, कोई भी एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं लगेंगे आपके, कोई भी आपको लेट फीस वगैरह चार्ज नहीं देनी पड़ेगी। तो दोस्तों अगर आप लोगों को ये वीडियो जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर से Like करना एंड कुछ भी क्वेरी हो, कुछ भी आपको पूछना हो तो वीडियो में डायरेक्ट Comment करके आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं डेफिनेटली आपके Comment का रिप्लाई कर दूँगा दोस्तों। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।